तो जो फार्मर्स यहां पर प्रोटेस्ट कर रहे थे क्या ट्रैक्टर्स को हम आम्स में गिनेंगे क्या वो गोलियां लेके बंदूगे लेके प्रोटेस्ट करते जी नहीं वो वहाँ पर ट्रैक्टर लिखे जा रहे है दो महीने उन्होंने पंजाब में यहाँ पर प्रोटेस्ट किया तब कोई तुनवाई नहीं अब जो वो दिल्ली जा रहे है तो उन पर पानी की बुचारी की जाती है तो ये लोग तंत्र की पूरी तरह से हत्या है अब तो वो भी खातम है तो वेचारी जाये कहाँ एट लास उनके बस दो आप्शन बज़ती है कर्जिया स्यूसाइट तो जिस देश में जो वहां का किसान मरने पर उतारू हो जाएगा तो वो क्या सफर होगा क्योंकि एक तिन्ने ही जरे कुनून लेके आंदे है अब तो ने किसान बरोद दियता रहे हैं कि अंदर सरकार की और से तीन क्रिशी ओर्डिनेंस लाए गए हैं जिने लेकर किसान विडियो जुता रहे हैं किसानों ने पहले चौसर दिनों तक यहां शांती पूरों कंदोलन किया सरकार नहीं मानी तो किसान दिली को कुछ कर गए वहां उन्हें पहुंचने ऐसे उनके साथ इस तरह का वभार किया जा रहा है जैसे ये लोग दूसरे देशly आयों कभी उने का जा रहा है कंभी ने नक्सलवादी का जा रहा है जो पर उनके रास्ते में कई तरह की रुखाब ने कड़ी की गई हैं पानी की बचारी डाले गई आंसु गैस उनके पर छोड़ी जाती हैं हमारे साथ यहां के कुछ रिसर्च स्कॉलर्ज हैं उनसे बात करते हैं कि आखिर कार किसान विरोध कर रहे हैं और जो केंदर सरकार का रवाया है वो कैसा है साथी काल जी तोड़ा नाम सब्सक्राइब नाम तरजी संग है ति मैं इते पीएसडी कार दाया ते पहली गाल खेती साड़े को तंदा चानिए जी बचाण बंदा एस करके जहड़े कोई करून भी आवेगा और पेला जीवन जाच नो नाढ लेके आवे गा इस करके कोई बीदो कोनून जाते है कुल तुसी लाओ ठीट काड़ यह जा नवी देख दे रहे है इस करके क्योंकि एकंदिया चाण दी जीवन जाच सब्सक्राइब करना जो भी साथे वीर साथी जो बिरोध करने गये ने वह बेल्कोल जाइज बिरोध कर रहा है ते सरकार अनुना दी गालप जरूर सुननी चाहिए तो अनुनी लागदा कि किसा जड़ा सेंटर गौवर्मन देड़ा रवया है ओ ठीक नहीं है क्योंकि जे किस बूर पहुंचे या इदा नहीं करना चाहिए ता पहली गाल कोई भी मसला आया उगालबात ना सुल जाया जा सकता पर उगालबात उससार ना कीती नहीं जा रही उते बलाके विको गल कहिए बेस है एनुन मानलो सही या सही या जगले दी गाली नी सौननी उपन डिवेट क इनकी उनकिसानों की बात तो सुनी है मानना या ना मानना तो बात की बात है किस तरह का वीवारक एक साहनों किया जा रहा है वह तोनात नँट मैं इत्थ हुए गुर्णानक देवी उनिवस्टी पीएच्टी का रहे हैं और लगातार जड़ा किसानी संगर्च देनल जड़े हैं मेरे फादर साब जड़े स्विंदर सेंग अकिस्तान मजदूर संगर्च कमेटी देजड़े अगूने कफन अंगल जोनतों और अपाउना लगातार जाके और उन्हानों जड़े लोग ने उन्हानों सुचेत भी कर रहे हैं कि इसादे जड़े कनून आए ने एक क्यों सादेली खतरनाख ने क्योंकि जो आपाई नू पड़े हैं नू कॉंसिट्यूशन जड़े पास हो इने बिल ता इदी विच अपाई एक चीज करिए ता पंजाब देविच जड़ा मंडी सिस्टम ड्वेल्प हो या ता इदी आपां जे बैग्राउंड देखिए ता अलाव दिन खिलजी ने लगपक तेरवी चौद्वी सेंचरी देविच एजड़ा सिस्टम जड़ा ड्वेल्प कीता सी गा और उदों तो ही ए लगा जेकर यह लाइन दर्जे कर देती जबी आपका काटो काट एमस्पी दे अदार्त आपा फसल करीद आगे तोड़ी गाल ठीक है भी इना दी मांगेगी लेकिं सेंटर गवर्मेट तेना दी गल सुनू तयार नहीं की जिमें केंदे बी एक कमेटी बनाती जावे पहले तक इन जड़ान लगातार इन रंतर जड़ा गाल बातना बहुत वार हो चुकिया जी पर ओदे वेचो गाली नी सुनुदे किसे ले अपने उन गाल हुंदी सीगी विराजना संग आउनगे अमिशा जी आउनगे और फिर नहीं आउदे आपने दुजे दर जड़े लीडर आओ पे मैं कहना चौंदा सीगा कि सानु सब तो पहला जड़ा वेस जड़े कनून बनाएने इदे प्रति सानु अवेर होना चाहिए रहा है कि एक किमे साधे ते मारूने क्योंकि मैं एदे ते ते गरीमन लगा तार लेक्चर भी दिन दरहा हमां कि एक साधे ली कियों नुकसान ते एक सेंटर गवर्वर्मेंट अर गई है भी इसी गाले नी चुननी तवाड़ी तो अनु की लगगा है एक्चुली जे उनना दे किसान दे हित्तों वेख्या जावे ते फिर ओ कहरे ने काला कनून काले कनून डेफिनेटली ते ब्लैक लॉस जे एमस्पी इनी ही सही सी गी जो एक कर रहे ने उसे अकॉर्डिंग जे पी एमस्पी दी नहीं लोड़ सी देन वाट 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 जेडी एजिटेशना बिकुल सही है अब ना दिया मंगा जया जने एवरी परसन है था राई तू डिमांड फर ते है परसन दे रहा है वसी जे गल करिये भी जे आज तों 50 साल पहले चल जी ते मेरा खाला जड़ा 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 ज़ाज दो इस फसलां जादा एक ही गुणा बद गी दुझे सटरां जटन खावाँ के जड़ा ज़ा जड़ा जा रहा है बेलकुल इहीं हो रहा है जह ता नहीं कार सके कि उन्हों इस अपादर यह ने परसंट डेना जड़ा जाद के होड़ा आज प्राइजेशन है क्यों एक मोनोपोली हो जगी मोनोप पॉलिंग दा मार्जिनल फामर्स सो एथे ही कहना चाहांगा कि जे किसान इस तरह ने तरह ने इसनु गोवर्मेंट नु एदा नहीं लेना चाहिए क्योंके जे एथे मैं कहना चाहिए कि लौ इस आल्वेज पॉर्दा पीपल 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 और नॉट फॉर्दा लौ सो कनून हमेशा लोकावास हैं गालोगा कि इनना इनंकोश्मेंट ना कर न इनना कनून नू उनना सुनन ओ जो कह हुए तो इनने दिन हो गए जो इते पुखे पर आसे जिड़ा आँप त्यार कर तरह वाद जो इनने दिन मापी इतना करेगा होएगा तो सारी दुनिया डैफि क्वेशन पर्फूर्स प्रवाइजिटेशन तो इतवे कोछ अंसर मैं भी कहना चाहूंगा के इस जे जिमें फार्मर्स ने पीसफुली एजिटेशन अग्या आया हो यह चीज़ां थे ना खाली सनी कहा देनार उन्हान नुच निये ऐ औना नहीं करने ज़ह इना झाल किसाना दे नाल तो इस चीड नोह रगय लाकर जाना जाए तो कॉपमेंट किनना कि छेष्ट नहीं चोप रहासा घड़ी उनना ज्वाब देने प्ट इनना उन्यका दें ज़िए पंजाब किसान ते हो अन्यका किसान जड़ा ही और वंड़ंधि वेले और बेठे रहन के एक किनी के देर रखे एजड़ा, so I think this is not the time to view the merits and demerits of these laws, I think this is time to take a decision by sitting, so इनो बड़े आरामनल, peacefully, इस ते बैके, सुचार करके इनो शौट ओड करना चाहिदा, क्योंकि किसान एक साथा basic base है, जे उस तो बिना तसा एक लिएक किसान दा मुद्दा न आज चाहिदा, पोजन चाहिदा, जे किसान हो डिस्पार करनेगे, definitely every society will be dissembled, मैं तो अनू लगदा कि जे ने कनून बनाएने लेके, सरकार नो रद कर दे रहने चाहिए, क्योंकि किसान जिदे लिए कनून लेके आया है, ओ नहीं मन रहा है, definitely मैं ही कहना चोना कि this is not time to see the merits and de-merits of these laws, जाद के जिनना वास्ते कनूने, फार्मर दे वास्ते हैं, फार्मर ही उनू acceptable नहीं है, they are not right, so government have not to incursionate, उना ते अपना फैसला थोपन दी कोशिच किती जा रही है, जाद के नहीं होना चाहिदा, जदो मैजॉर्टी सारा किसान, किसानी जेडिया तुर्के रामा चाहन देने, देखिए ये एग्रिकर्चर एक्सपर्ट हैं, रिसर्च स्कॉलर भी मारे साथ हैं, इन्होंने ये स्पष्ट काया है, कि जिनके लिए कनून लेकर आई है सरकाच, जब वो ही नहीं मान रहे तो इस कनून का क्या वाइदा, उन्हें समझाएं, उन्हें पहले ही समझाना चाहिए था कनून को लाने के लाने से पहले, हमारे साथ मास कम्यूनिकेशन के भी कुछ रूडने से उन्हें से बात करते हैं, तो अड़की नहीं है, कुमर जी तानू की लगदा किसाना अज करीब करीब सतर दिन होगे ने, लगातार तरनिया ते बैठे, पहले रे ना ट्रावागे शेकोब ने तूर्दी रेए महीं होना तर्शी कीता जान यह, हर तरहां दी कोशिश की भी अनू दिली ना उन्टाव से भी हैं तो न हो दो तो लाग़ दे सरकार नोए कनू रद कर देने साइथ को जड़े बिल्कुल जो टोड़ी नामें आ एड लोग सब किसान न जड़ा कनून एट जड़ा किसाना दा एजिटेशन उन लेके तो और फेलें एक एंदे कि एनने वचोलिया खतम कर देना आरती सिस्ट कोई भी विचोलिया नहीं कर देंदा लाओ कि नहीं नहीं इपटा कर देन और शुगरमिल लाड़ी ओंटैक्ट कर दें रहा थे हो जड़ी उन्हाने ने देमिल, जद्च पर राट नहीं चाहे हैं प्रदशन रामली ली ग्राउंड एक जंतर मंतर ते करना चोंद ही उथे उन्हान जानने ता ते बुराडी ग्राउंड देवे चोंद हो यह उथे सारे नू पता ही यह तो नू क्याद कर लना से नहीं सावख होंड ते इते उन्हान दे नाल फिर बचलू की हूई है इनका भी कहना है कि किसानों लिए किसान इक खुष नहीं है तो इस कानून का क्या फाइदा इसानों पर लाटी जार्ज होता है किसानों को बंद की जेलों बंद करने की कुशिश की जाती है तो अड़ा की नम है सैमिप्रीट को रहा है तो अनू की लगदा कि किसाना लिए जड़ा अजिटेशन चाल लिया है ओ देश लिए किना कातना कातना है सर देखो जड़े भी लॉज थे सर जड़े कनून होंदे पास आउट होंदे हैं सर में चौनी है कि जए पास कारदे ने तो गवर्मेंट निना ते आंजरूर रखना चाहिए है सर जड़ा होना कनून ही पास हो रहा है लाइक ऑडिनेंस तेन पास किते गए सर उनके सान इना विरूद रहा है मतलब सर जे मोधी सरकार्दी गल कीती जावे उनने अपने हाक वेच पेश कीता है कि कनून बिलकुल सही है पर जड़ा किसान होई चीज पहुंदा है कि ए और इनेंस वाप्त ले लेते ज़न क्योंकि बेसिकली सर देखो जे मंडी ओडी सर किसान आख विच ना रहा हो कहने कि फिर आहनू ए सब कुछ लाइक प्री ट्रेड करना सानू की फैदा जो एगल कहने पए कि जिसाड़े को मंडी बोडी ना रहा जिए साड़े को लाइक MSP ना साड़े हाक विच रहाए गी त तोड़ा समझाता करके गाल कर दिती जांदी फिर सर इना दिनाल कॉपरेट हो साग दे सीगे बड़ सर मैं इस दे कहना सोनी कि जिद्धा किसान चाल दे पई है मैं दिनाल तोरना चाहूंगी क्योंकि सर जी ओडिनेंस वाप लाप लाए लेन ते इट वुड़ बेटर फॉर फ सेम बिल पास हुआ था अमेरिका जर्मनी रश्या अगर वहां पर यह नहीं चला तो अफकोर्स यहां पर भी नहीं चलना चाहिए इंडिया हमारा डेमोग्रेट भी नहीं है तो आइटिंक कि फार्मर्स के लिए जादा बेटर होगा अगर पुराने वाला सिस्टम ही कांटि रागव जी तो अनों की लग रहा है किसान देखो तरने ते बैठे हो नादी गालनी सुनरी जिक केंदे पांच बंदे आ जाओ कदी मीटिंग वलाने हैं भी मीटिंग उन्हों फिर उससे दसंदी कोशिच की जानी है भी तो आड़े फेवर चने तो अनों की लागदा भी कि पिल्कुल करा जरूरर हुए है क्योंकि एना घंड घूरी जिफ़ी जारी जिरफ पांच बंदे बला रहे हैं जिना दोन हाड़े है पर हैड़े नालं बश्रू किती जा रही है उन्हान भी तो यह लिवांटि करें जारे है ते किसान थे सरकार असाफ कहरी कि कि अपा कनून पहला नई नहीं पॉपस लवाँगे पास करके रवाँगे जिदा राजसभा च्वी अद्धा किता गया हिए जिदे विरोधी पार्टी नहीं विरूद करना दी ही ते क्साना सब्सक्राइब पहला थे बैठे लाए किसान बहुत देर पहला थे बैठे बहुत इस अंगरश कर पर ने ने अजाह नहीं से त 272 बहुत जड़ा अपने अकपनी अक्रोस्टे गया फिर मन हम इनका इना के इक भी घृतरा है देश के लिए अगर सरकारगी अपनी लेख लेंगे हटेंगे हटेंगे नहीं पीछे तो अले की नाम है रब जोद तो अनला की कहना जी इंतिना कनूना थे टे किसान दे एजिटेशन थे के अंदर दिर्वाई यह थे सर मेंनों लग där है गमेंट बहुत गरिया के साइन लें चेएगर के साना सटेह नहीं नहीं तो यह नहीं नहीं पंञाब दहीं नहीं तो व्लक्ताइब 0.600 एंड़ अर्माइगे में धा पर्संत लोग है यह ऑंन sticks पंजाब ते अंडर पॉवर्टी लाइन हो जाएगा फिर आपा लोग बाकी डॉक्टर लॉयर जी ते लोड पैंदी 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 अपर से दिन रोज जाड़ी सानों एक किसान दी लोड पैंदी है कानवा से अगर साथ को खानवा से अनाज ही नहीं होएगा अगर एई करके आपाज खाने पीन देपें जीन देपायां की नामे तोड़ा मृत उनुख दा वीजी अजी टिशन हो रही है पिछली सतर दिना तो किसान जड़ा लगा ता रिजी टिशन कर रहे है ते सरकार दा रवया के दानदा सरकार दा रवया थे बिलकुल ठीक नहीं पर वेक य जाए neutral point of view तो ते सरकार फार्मस दा फैदा करन ली तुरी सी बट फार्मस नू लगदा है कि उना ली गल्त अगा हुण वेख्या जाए पहला जिड़ा एक्ट अगा हुग कहन दा है कि फार्मस पहला एपी एम सी लोकल मार्केट या एमस पी ते वेच पांदे सी पर हुण ओ प्राइवेट नू भी वेच पांगे पर उन्हादा एकन है जे प्राइवेट हाथ विच सिद्धा आजनगे ते हॉली हुली करके एपी एमसी खतम हो जेगा जिवें बीसनल टे टैम ते वुड़ा फो इसी तरह बी एसल कंपणी बेगी और भी कि सरकारियों कंपणी को ऐसा ही आल हुआ है तो अनुक्त लगदा कि पहले जिवें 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 रिलाइंस दे जिवें फ्री बंडे ते उन बाच उनने वादू रेड कारते कंपणीयां सारी दढातियां एना नाल भी इंदा ह किस जडे प्राइवेट जडे आउनगे और जेकर किसे भी सूरते कंपणी पाच जन दिया तम जड़ा लोन है उनुक्सान उतार ना उतार ना पहुगा किसान कि उतारूगा और जिवें जड़ा भी तेरे जड़ी दोशी पाई जान दिनू पर डे जड़ा पांजार जड़ इड़ी पाई जोगा काड तो काड़ काट हो जर्मानी धजड़ी जड़ी रखे गए और पंजी यह रखे गए और वद वद जड़ जड़ी लाख तो पांच लाक एगर किसे भी रूप ते किसान दोशी पाया जाना ता किसान क्थो अदा करूगा मेंनोंटार वाद वी प् किसान की पीड़ा देखिए आप 6 महीने में केवल 15,000 रुपे की बचत हुई है जो किसान आप सब का हम सब का पीट पाल रहा है मैस पीजे खत्म कर देंगे अगर जिए मैस पी खत्म करती था साठी जड़ी जड़ी साठा ग्राफ हो डाउन हो जोगा और वड़ा किसान देखो जिए शोटा किसान आप एक एंडिया कि खुली मंडी है जो थे मर्जी जागे लाए सकता ठीक है पर जड़ा शोटा किसान आओ कि जाओगा एज गया देखो ना अंबर साथा किसान तरन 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 विचन जा सब्सक्राइब करांगे तो अनुई दर्स ना भी बिहार चों पंजाब चुभी आगे चोना विगदा जे उत्व नौसर प्याइब नौसोशी लागे थे तारना किसानों को मिठा जाहर दे रही है बात पहले उनकी जमीनों पर दीरे दीरे कब जाएगा यही किसान के जो है यही इंदेशा है किसान को इसलिए वह धरने कर रहा है तो अरकी ना है करण दीप सिंग जी तो अनुगी लगदा है जड़ी सेंटर गौवर्मेंट ते किसाना जड़ी एजिटेशन चली कितों तक ठीक है असारा बिल्कुल ठीक नहीं है कि जी आता सिदी जि किसान जड़ी जवान ना तो हमारी कंट्री जवान को खुश रख पा रही है ना ही फारमर को खुश रख पा रही है यह अगर देखा जाये तो यह रूलज निका ले गए किनके लिए ए फारमर के लिए बट फारमर्स के लिए बट फारमर्स ही इस चीज को एकसेप्ट नी कर बारे हैं यह दुश्मन बंता जा रहा है उनका तो क्यों जैसे कि देख़ अगर हम GDP की बात करें positive GDP सिर्फ और सिर्फ agriculture department की है सिर्फ farmers की वज़े से है और कोई भी आप अगर side पे देख लोगे GDP किसी की भी positive नहीं जा रही है, negative जा रही है और फिर उसके बाद में यह जब चीजे लेके आते हैं कि खालिस्तान बनाया जा रहा है यह चीजे बहुत गलत है अगर हम past में जाके सोचे खालिस्तान जो persons थे अगर एक positive expect से सोचे तो उन्होंने भी पंजाब का हक ही मांगा था, ऐसा कुछ गलत नहीं किया था, सरकार के आया है कि लोगों को गलत influence करना जाती है इन सब चीजों से उनको गलत provoke करना जाती है कि किसान गलत है but actually में किसान गलत नहीं है किसान अपना हक मांग रहे है किसान ने मिट्टी से कमाना है तो जब उनको उसी का हक की नहीं मिलेगा किसान नहां जाएगा आपको का लगता है जैसे पहले देश में नोडबंदी होती है फिर जीर्शी लगाई जाती है और भी कि ऐसे फैसले होते है उन से ध्यान बटाने के लिए सब कुछ अपनी उसकी जो चुपाने के लिए ये दवारा एक नया कानून थोपक दिया गया जैसे हम कह सकते हैं कि सरकार के पास इतने उन्होंने प्रोजेक्ट्स खड़े कर दिया है मंदिर खड़ा कर दिया है और हम स्टाचूज बना रहे हैं इतना इतना एक्सपेंडिचर जा रहा है अब सरकार के पास पैसे खतम हो रहे हैं किसी भी प्लान की success और failure उसके implementation प्रिपेंट करती है अगर government कोई plan बनाया है they need to make us understand कि उसके importance क्या है क्या उसके advantages है like अगर उन्हेंने कुछ सोट की बनायो अगा ना शायद तो उनको farmers को एक बार बिठा के समझाना चाहिए अपने point of view रखने चाहिए, उनके point of view सुनने चाहिए आपको क्या लगता है कि किसानों को ये वाला जो तीन law लाए है कि कानून लाए गए हैं, पहले किसानों से बात करनी चाहिए ही थी उसके बाद implement करना चाहिए था बिलकुल, क्यूंकि किसानों को पता है कि उनको कैसे काम करता है क्या काम करना है, सरकार को थोडی的ा पता है, वो तो अपनी कुर्सेल पर बैठे है ऐसा भी लग रहा है कि जो कारपोरेट खाराणे है, उन्होंने khôngको फ्रेम किया बना के सरकार को दे दिया और सरकार ने उस पर साइन कर दिये बिल्कुल सरकार से लाट सकेल पर सोच रही है क्योंकि जैसे अगर हम कॉंट्रैक्ट फार्मिंग की बात करें चोटे खतम हो जाएंगे बिल्कुल इनका यह कहना है छोटा किसान खतम हो जाएगा आहां कहां बोलो मैं कुंट्रेक्ट फार्मिंग देशना चौना सिक विच जड़ा प्राइवेट जड़े करा नहीं ने ओकी सांदेना कॉंट्रेक्ट करने के में जिए मालों किसान ने कहता मैं कुंट्रेक्ट कीता कि मैं तो आनू एसवरी सोगोंटल जड़ा चोना देगा ठ किसान मारू कनून ने हैं तो आड़ा की नाम है तो आड़ा की कहना जिए तीन कनून है तो किसान और एजिटेशन का रहे देवारे की किसान ठीक कर रहे हैं सेंटर गोवर्मंट ठीक है सर किसान बिल्कुल ठीक कर रहे हैं वो अपने हग के लिए लड़ रहे हैं और जो गवर्मंट ने जो तीन लॉस बिनाए हैं उन्होंने एक तो पहले उनको अच्छे से बताया नी कि लॉस से उनको क्या बेनफिट होगा अगर नई चीज है तो फिर सबको समझने में उसको टाइम तो लगेगा और जैसे जिनके पास छोटी जमीने हैं उनके लिए तो और नुकसान की बात है उनके बड़े स्केल पर जिनके बड़ी जमीने हैं उनके बारे में सोचा उनके साथ फिर वो कॉंट्राक्ट फार्मिं कि सब तो पहला उननों फार्मर्ज नों पुछना चाहिदा सी कि ओनाली बैनिफिशन नहीं है ताहिं उन तक इनना कुछ कर रहे ने तेज़े साधी स्पाइनल को और मन्या जांदा फार्मर्णूजे ओही नी ठीक होईगी साधा देश किद्धा वो करेगा साधी बेसिक नी देखे किसी भी सेक्टर में अगर आपको ग्रोथ चाहिए तो लिबरलाइजेशन तो बहुत बेनिफिशल रहती है और आप कोई भी गवर्मेंट की प्रेस कॉंसरेंस उठाकर देख लो उन्होंने लिबरलाइजेशन वर्ड को यूज किया है कि यह जो पॉलिसी हैं यह लि इगनोर करके फिर भी इंप्लिमेंट करें यह बताकर कि यह बेनिफिशल है वो तो गलत है आपको लगता है कि किसान एक तरह से गुलाम हो जाएगा काउपरेट घ्रावनों का अगर यह कानून लागू हो जाते हैं तो इग्जाक्टली क्यूंकि हमारा जो किसान वो शुरू से प्राइस टेकर आये प्राइस मेकर नहीं जब तक किसान प्राइस मेकर नहीं बनेगा तो आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि उनकी ग्रोध होगी अगर आप चाहते हैं कि भारत एक क्रिशी प्रधान देश है और जब ऐसी कंट्री में हमारे अनदाताओं हमारे फार्मर्स के साथ इस तरह से ट्रीट किया जा रहा है उनकी कंडिशन तो यह सिरफ एक इंडिविजुल के लिए नहीं पूरे देश के लिए बहुत जादा शर्मनाक और दर्दनाक बात है क्योंकि चांद पर हम पहुँच गए हैं मंगल पर भी पहुँच जाएंगे लेकिन पेठ हमारा अनाद से भरेगा और वो जो है वो अनदाता ही पूरे करेंगे और सीधा सीधा अगर हम सब भी एक नट्शल में कहें तो सीधा सीधा फायदा होता है बड़ी बड़ी कंपनीज कॉपरेट्स को क्योंकि पहले कॉंग्रेस के टाइम पे टाटा बरला का राज था अब अडानियम बानी का आ गया है अगर हम कॉंट्रेक्ट फार्मिंग की भी बात करें 85% से जादा छोटे किसान है कॉंट्रेक्ट फार्मिंग सुनने बहुत अच्छा लगता है कि पहले ही भाई कॉंट्रेक्ट हो गया प्राइवट कंपनीज और फार्मर्स के बीच में लेकिन उससे तोड़ने का या रखने का पूरा-पूरा हक उन्होंने बड़ी-बड़ी कंपनीज को दिया है फ़र एक्जामपल मैं लेज की एक्जामपल लेती हूँ उन्हें आलू चाहिए वो अपने फार्मर्स को बोलेंगे अब जिस किसान ने इतना मेहनत करके पूरे टाइम अपनी खेत में सिरफ आलू उगाए वो कहां जाएगा वो बे सहारा होगे उसके पास कोई आप्शन ही नहीं बचती कि वो उनके कहिदाम पर जो है वो खरीदे और MSP खतम कम मैं ये चीज से अगरी करती हूँ कि शोशन पहले भी किसानों का होता था बहुत बुरी हाला आता है इंडिया में लेकिन कम से कम उनको MSP का सहारा रहता था अब तो वो भी खतम है तो बेचारे जाए कहां अट लास उनके बस दो आप्शन बज़ती है कर्ज या स्यूसाइड तो जिस देश में जो वहां का किसान मरने पर उतारू हो जाएगा तो वो क्या सफल होगा बिल्कुल उनके बड़ी अच्छी बात कही है किसान के जो है कर्ज लेना और आतम अत्या करने के अलावा पहले भी कुछ आरा नहीं था और सरकार जो ने कानून लेकर आई है उस वो भी किसान जो है उस दलदल में धस्ता जाएगा तो आड़ा की कहना है बिल्कुल जो इनने क्या बहुत सही किया कि किसान नू इनना छोटा ना हो समझन्द जो हो चल रहे ने जो इनने देना इननी रात ठंड दे वे चो किते भी बैक के आजीटेशन कार सागते ने बड़े अराम दे ना तो उनननू उननू सोनना चाहिए जे एही एही किसान आज़े एक गौवर्मेंट बनाई है जे गौवर्मेंट ही इस तरह करेगी डैफिनेटली फर गौवर्मेंट जा भी साकती है तो इस करके मैं कहना चोना के इनना नू जे उनना नू जिनी देर तक और आके उननना बैक किसे गालते नहीं गालबाद कर सागते ने चोड़ न एलिमेंट्स में चौन गे सो बी अवेर आप देम कोशिश करो के बाकी अंदा साड़ा सारे अंदा फर्जबांदा जे हो जी कोई नोटिस चांदा तो उननू समझाओं दी उननू विचो कड़न दी कोशिश करो सो तां जो आसी इनू पॉस्टिवली पीसफुल एजिटेश नोगे लाइजिए एंड आई थिंक के गॉवर्मेंट नो बहुत क्लीर हो जाना चाहिए था होनके उनननू इस मुद्धे ते गाल करके किसे पासे नो लगाउना चाहिए था क्योंकि इस तना दे किसे सलूशन ना ले आके नुकसान कर रहे ने अपना देश्दा नुकसान क आपका नाम जाए और मैं सारे मसले के वारे में यह कहना चाहूंगी कि यह जो जितने किसान है यह आपिसली हमारी बैकबून है इनके बिना नेशन आज और होल प्रोग्रेस करी नहीं सकता तो सबसे पहले चीज होती है और यहां पर चल रहा है कंफलिक्ट हमें चाहिए कंसेंस जिससे मतलब एक मिला जुला एक उनके फेवर में जो उनका फैसला वो चाहते है वो उनको दिया जाए ना कि वो जा रहे है अपनी बात रखने जा रहे है और उनके उपर पानी की बुछारे की जा रहे है उनको ला बिवार को सुननी चाहिए इस तरह का परताब नहीं करना चाहिए आपका नाम धिरिका जी आपका क्या कहना है मेरा भी यही कहना है कि भारत को सबसे बड़ा लोक तंत्र माना जाता है लेकिन यहां पर लोक तंत्र जैसी कोई बात नहीं है लोग दंतर का गला घुटा जा रहा है, डेमोक्रेसी कहते हैं, of the people, for the people, by the people, of the government, by the government, for the government, ऐसे हालात हो रहे हैं, हमारे fundamental rights कहते हैं, कि हम protest कर सकते हैं, without arms, तो जो फार्मर्स यहां पे, यहां पे protest कर रहे थे, क्या tractors को हम arms में गिनेंगे, क्या वो गोलियां लेके, बंदू की बुचारी की जाती हैं, तो यह लोग तंतर की पूरी तरह से हत्या है, क्या कहना आपक? कि मेरे पास एक और example है, कि जैसे गुजरात में पिछले साल पैप्सी को ने गुजराती किसानों पर एक करोड का केस थोप दिया था, यह कहकर कि उन्होंने आलू खराब दी हैं, अब एक छोटे किसान के पास इतनी शमता नहीं है, कि वो समझ सके इतने बड़े-बड़े कि उसमें लिखा क्या है, ना उसके पास financial support है यह सब चीजे करने को, तो एक तरह से depression की condition आ जाती है, तो आप खुदी हम अंदाजा लगा सकते हैं, इतनी worldwide companies से लड़ने का, उनके विरूद case file करने की भी उनमें हिम्मत नहीं है, लेकि उन्होंने बड़ी अच्छी बात करी ह है कि किसानों के पास तो इतना समर्थ है नहीं है, वो इतने मोटे मोटे agreement होंगे, उन्हें पढ़ेंगे कैसे, ऐसी clause लगा दी जाएगी, जिससे किसान पस जाएंगे, और सरकार को बिना देरी के यह तीनों कनून रद कर देने चाहिए, कोड़ागी केना, सर मेरा कहना है, ज जो गरीब तपके दे लोक है गे हैं, अपाँ पैसे कितो लवाँगे, ठीक है, जड़े हानों एक के दो किल्ले आले हैं, जे पंद्रा तो वी यार्पिया बाच दाया, ते असी आरतिये को पैसे लाएके ता फेर भी जागे बोज़े हैं, ठीक है, ताहीं आपाँ पुरा प किसानों का अजिटेशन लगा अतार करीब सतर दिन से अधिक हो गया है, वो चल रहा है, सरकार उनकी बात सुनने नहीं रही है, बार-बार कमेटियां बनाई जा रही है, इनका कहाना है, सर तोड़ा की कहना जीद बारे, ऐस तरह हैं कि कोई भी जदों असी चीज लागू कर सरकार ने रिसेंटली एक निव एजुकेशन पॉलसी भी लियां दी, उस देखला आप ते कोई वरोध नहीं होया, क्यों नहीं होया, देखना पहेगा, कि जे उस तरीक उस पॉलसी नू लियां लिए, पहले एक एक एक्सपर्ड कमेटी ने पॉलसी बनाई, और नू पब्ल पॉलसी लागू होई, कोई वरोध नहीं होया, कि ऐसारा प्रसीजर असी फोलो किता, एग्रिकल्चर बिल ले आन लग गया, असी पहले ओडिनेंस ले आए, फिर असी एनू पब्लिक डमेन दे वेच इंप्लिमेंट कारता, पारलिमेंट चों जिस तरह पास किता गया, टमेंट पलिशी सरकार ने कीती है, कावपरेट गराना कीती है, टाइप करके सररकार दे अत्फड़ा आता है, सरकार ने उती ते बिना सोचे समझे, साइं करते हैं। उते ज्यादा थे नहीं कुछ कहना चांदा क्योंकि मैं एक्सपर्ट नहीं है कि भी एदा कोई फैदा होएगा किसाना नू जा नहीं होएगा लेकिन अगर सरकार कहन दी है कि एदा किसाना नू बहुत फैदा है तो सरकार ने डिसकस क्यों नहीं किता सरकार ने नू पबलिक ड कि साड़ी कमिनिटी ने जड़ी जगीरदारा कमिनिटी ने उन्हानों लेके ते जड़ा पिछे लाके चलगी पेड़ चाल सीगी कि जो उन्हानों कहता हूं आपके कि आज ओ सेम सिच्वेशन है कि कि साड़ी प्रोफैसर नहीं है जाकि किसान दे बच्चे जड़े एंजिनियर नहीं है जाकि किसान दे बच्चे जड़े कोई अच्छी IAS Services दे वीच नहीं है बिल्कुल है गिया साड़ा जड़ा नारा जया जया किसान साड़े जड़ाण है ऑभी तो नोग्रीकुटि ऐस गाल दे उते डे है एक नून साड़े वीच नहीं है जो एकनोमी ग्रौथ होने चाहिज है जो नहीं हो रही जरूरत है है साधे को कुछ McDonald al deal nobody me कौपोरेट करानियां वाले पासे क्यों तुरपय के भी it कौपोर्परइटाइजर्टाइशन कर दे नहीं कौपोरेटाइजर्चन जड़ी है ओस मूवमेंट दे नहीं चाहिए दा सिगा ता जो एस सेक्टर दे विच ग्रोथ नू वदाया जा सके जड़ी पास ऐसी नहीं चले अच्छा तो अनू की लगदा कि सरकार अपनी जिम्मेदारी तो पज़न ले क्योंकि अपने गुलों एक जड़ी है प्रावलम नो काउपरेट ते किसाना नो आपस लडान दी कोशिश कीती है इता नहीं मैं कह सकता क्योंकि देखो अल्टिमेटली एक गालता पकी है कि सरकार कें दिया जी मस्पी गरंटी दे प्रीवेश सरकार निसी दिन दी असी हुन पिछले स्पोर्ट प्राइज किसे भी सरकार ने नहीं किया और स्पोर्ट प्राइज स्पोर्ट प्राइज है सरकार न दी Spencer Cris好 क्रिवेश संभर्च किसान कि मारंग है वह यहाइद है अगर किसानों की मांग जाय ना ऑथी तो वह इतने दिनों तक संगर्श नहीं करते और रात में ठंड में बाहर नहीं बैठते इस कमकपाती सरदी में किसानों को समझाने के लिए उनका बेटा है जो बहुत बड़े अधिकारी हैं किसानों के बेटे ही हैं पहले हम किसान हैं किसान पूरे जो है किसान को अन दाता कहा गया ह हर एक जो घरे का वो पेट बरता है किसान ही खतम हो जाएगा तो आखिर हम कहा जाएंगे पता नहीं किंदर सकार ऐसा क्यों चाहरी है कि कापुरेट घरानों के अदीन उनको कर दिया जाए हमारी भी यही दर्खास है किसानों की अगर मांगे जाए जाएं तो इसे इस कानून क रद कर देना चाहिए यदि सरकार कहती है कि हम सही है तो किसानों को इसे समझाया क्यों नहीं जा रहा कुल मिलाकर देश का नुक्सान हो रहा है और उन्हें खालिस्तानी कहना भी गलत है उनके रास्ते में रुकाब डियर डालना भी गलत है सरकार को एक माँ बाप जैसा